नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. आज चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि और दिन शनिवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 13 अप्रैल सन 2024। आज यानी 13 अप्रैल को चैत्र नवरात्रि का पांचवा दिन है। नवरात्रि के पांचवें दिन देवी दुर्गा के पांचवें रूप मां स्कंद माता की पूजा की जाती है। सबसे पहले आज के मुख्य समाचार। हरियाणा में ओलावृष्टि और बरसात की संभावना, इन जिलों में येलो और ऑरेंज अलर्ट जारी हुआ, बताएंगे मौसम का ताजा हाल। महेंद्रगढ़ स्कूल बस हादसे से मुख्य सचिव नाराज, डीसी और एसपी के पेच कसे, बोले गलत करने वालों को जूते लगाओ, बच्चों का बलिदान जाया नहीं होना चाहिए। हरियाणा बोर्ड की 10वीं और 12वीं की रद्द परीक्षाएं फिर होंगी आयोजित, बताएंगे टाइम और तारीख। भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय सोनीपत में आई बम्पर भर्ती, बताएंगे पूरी अपडेट। हरियाणा में राशन डिपो धारकों के लिए खुशखबरी, सरकार ने अपने इस फैसले पर लिया यू टर्न। महेंद्रगढ़ बस हादसा, कनीना बार एसोसिएशन का बड़ा फैसला, कोई भी वकील नहीं करेगा आरोपी पक्ष की पैरवी। हरियाणा में बीजेपी को हराने के लिए कांग्रेस की नई रणनीति, गुरुग्राम लोकसभा सीट पर सेलिब्रिटी कार्ड खेलने की तैयारी। इनेलो जजपा के एक होने के सवाल पर दिग्विजय चौटाला बोले, हमें वापस बुलाने का फैसला ओम प्रकाश चौटाला करेंगे। वंदे भारत ट्रेन में अब आम यात्री भी कर सकेंगे सफर, स्लीपर कोच का हो रहा है विस्तार, ये होगा रूट। सरकारी नौकरी अपडेट, गुजरात पुलिस में सब इंस्पेक्टर के 12,000 से ज्यादा पदों पर भर्ती, आवेदन की लास्ट डेट 30 अप्रैल, बारहवीं पास करें अप्लाई। भारत की एडवाइजरी, नागरिक ईरान व इजराइल न जाएं, दावा ईरान 2 दिन में इजराइल पर हमला कर सकता है, अमेरिका बोला चीन सऊदी टकराव रुकवाए। मार्च में खुदरा महंगाई दर घटकर 4.8% पर हुई, यह 10 महीने में सबसे कम, वजह खाने पीने की चीजों की कीमतें घटी। और दिल्ली कैपिटल्स ने आईपीएल में लखनऊ सुपर जायंट्स को पहली बार हराया, सीजन के 26वें मुकाबले में सुपर जायंट्स को 6 विकेट से मात दी। और अब खबरें विस्तार से। मौजूदा समय में हरियाणा के कई जिलों में बरसात को लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। दूसरी तरफ चंडीगढ़, मोहाली और पंचकुला में भी मौसम का मिजाज बदलने वाला है। पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने के कारण आज से मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। चंडीगढ़ मौसम विभाग के मुताबिक माने तो आज गरज व चमक के साथ बारिश हो सकती है। इस दौरान 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं भी चलेंगी। इसके चलने से शनिवार और रविवार को दिन भर बादल छाए रहेंगे, बीच बीच में हल्की बारिश भी होगी। शनिवार और रविवार को पश्चिमी विक्षोभ के बाद बारिश की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग ने कहा है कि इस दौरान चलने वाली हवाओं से पेड़ों के टूटने का भी खतरा रहेगा। इस कारण से लोगों को बारिश के दौरान पेड़ों के नीचे नहीं रुकना चाहिए। मौसम विभाग ने कटी हुई फसलों को सुरक्षित स्थान पर रखने, खेतों से पानी की निकासी की व्यवस्था करने जैसे सुझाव भी दिए हैं। मौसम विभाग ने बताया है कि 13 और 14 अप्रैल को प्रदेश में बारिश के साथ ओलावृष्टि की संभावना है। ऑरेंज अलर्ट की बात करें तो हिसार, जींद, यमुनानगर, कुरुक्षेत्र, कैथल, करनाल, सिरसा व फतेहाबाद में जारी किया गया है। वहीं येलो अलर्ट की बात करें तो फरीदाबाद, रोहतक, सोनीपत, पानीपत, भिवानी, चरखी दादरी, पंचकुला, अंबाला, महेंद्रगढ़, रेवाड़ी, झज्जर, गुरुग्राम, मेवात और पलवल में जारी किया गया है।
भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय खानपुर कला सोनीपत में विभिन्न पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मांगे गए हैं। अगर आप भी आवेदन भेजना चाहते हैं तो आपको ऑनलाइन माध्यम से आवेदन करना होगा। आवेदन करने की अंतिम तिथि 21 अप्रैल 2024 है। न्यूनतम आयु व अधिकतम आयु और शैक्षणिक योग्यता जानने के लिए आपको आधिकारिक अधिसूचना देखनी होगी। कुल एक सौ छह पदों पर भर्तियां की जाएंगी, जिनमें clerk, lab attendant, security guard, stenographer, TGT staff nurse, JBT यानी primary teachers, driver, accounts clerk इत्यादि पद शामिल हैं। इन पदों के लिए उम्मीदवारों को इक्कीस अप्रैल दो हजार चौबीस तक ऑनलाइन आवेदन करने होंगे। हरियाणा में राशन डिपो धारकों के लिए राहत भरी खबर सामने आई है। बता दें कि प्रदेश सरकार ने साठ साल से अधिक उम्र वाले राशन डिपो धारकों के लाइसेंस रद्द करने का फैसला लिया था और इनके डिपो पर राशन सप्लाई पर रोक लगा दी थी, लेकिन अब सरकार ने अपने इस फैसले पर यू टर्न ले लिया है। प्रदेश सरकार द्वारा अपना फैसला वापस लेने के बाद जिला खाद्य आपूर्ति नियंत्रक ने हिसार जिले के एक सौ नौ डिपो धारकों को पहले की तरह राशन सप्लाई करने का आदेश दिया है। प्रदेश सरकार ने कुछ समय पहले फैसला लिया था कि साठ साल से अधिक आयु के लोगों को राशन डिपो अलॉट नहीं होंगे। हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी को लोकसभा चुनाव में मात देने के लिए कांग्रेस बड़ी प्लानिंग कर रही है। पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा समेत कई सीनियर नेताओं द्वारा लोकसभा चुनाव लड़ने से इनकार कर देने के बाद अब कांग्रेस सेलिब्रिटी कार्ड खेलने की तैयारी कर रही है। सूत्रों के मुताबिक माने तो बीजेपी को सभी दस लोकसभा सीटों पर जीत से रोकने के लिए सेलिब्रिटी चेहरों को चुनावी रण में उतारा जा सकता है, खासकर उन लोकसभा क्षेत्रों में जहाँ भाजपा बेहद मजबूत स्थिति में है। गुरुग्राम लोकसभा सीट पर बीजेपी बेहद मजबूत स्थिति में है, जहाँ से पांच बार के सांसद और अहिरवाल क्षेत्र के दमदार नेता राव इंद्रजीत सिंह बीजेपी के उम्मीदवार चुनाव लड़ रहे हैं। कांग्रेस यहां से राज बब्बर को टिकट दे सकती है। सूत्रों की माने तो राव इंद्रजीत सिंह की सियासी ताकत को देखते हुए कांग्रेस हाईकमान इस पर फैसला ले चुकी है। संभावित उम्मीदवारों की सूची में इलाके के एक और बड़े नेता कैप्टन अजय यादव और महेंद्रगढ़ विधानसभा क्षेत्र से तीन बार के विधायक राव दान सिंह भी गुरुग्राम लोकसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ने के लिए अपनी दावेदारी पेश कर रहे हैं। राज बब्बर एक वरिष्ठ नेता एवं अनुभवी सांसद रहे हैं। ऐसे में कांग्रेस पार्टी यदि उन्हें प्रत्याशी घोषित करती है तो चुनावी मुकाबला बेहद टक्कर का हो सकता है। हरियाणा के हिसार में बरवाला की कपास मंडी में शुक्रवार को भाजपा की विजय संकल्प रैली में पूर्व सीएम मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि कांग्रेस ने अपने समय में भ्रष्टाचार के उद्योग लगा रखे थे, भाजपा सरकार ने उन्हें बंद कर दिया। पूर्व मंत्री बीरेंद्र सिंह व पूर्व सांसद बृजेंद्र सिंह का नाम लिए बिना कहा कि हमारी इच्छा रहती है कि कुछ अच्छे आदमी हो, उन्हें कीचड़ से निकालकर कमल की सवारी करा दें। कीचड़ में पड़े लोगों को कमल की सवारी कराने के लिए ले आते हैं, लेकिन क्या करें, उनकी नाक का नशा ही ऐसा है कि कमल की सुगंध पसंद आती ही नहीं और फिर से डूबते नैया में जा बैठे। बिना नाम लिए पूर्व मुख्यमंत्री ओम प्रकाश चौटाला पर निशाना साधते हुए मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि नौकरियां बिकने के मामले में एक मुख्यमंत्री को दस साल जेल काटनी पड़ी, अब चाहे खुद को बेकसूर बताए, कोई तो बात थी तभी उन्हें सजा हुई। पूर्व सीएम ने कहा कि वर्ष 2014 में केंद्र व प्रदेश में सत्ता संभालने के बाद भाजपा ने जहां भ्रष्टाचार पर लगाम लगाई, पहले लोगों में धारणा बन गई थी कि यदि कोई काम करवाना है तो उस काम के हिसाब से अधिकारी या फिर कर्मचारी को पैसे देने ही होंगे तभी काम होगा, लेकिन हमने उस धारणा को खत्म कर दिया। किसी को पैसे देने की आज कोई जरूरत नहीं है।
हरियाणा के महेंद्रगढ़ के कनीना के गांव उनानी में वीरवार सुबह स्कूल बस पलटने से छह बच्चों की मौत हो गई थी। वहीं हादसे में घायल चार बच्चों की हालत अब भी नाजुक बनी हुई है। तीन बच्चों के स्वास्थ्य में सुधार होने के बाद उन्हें सामान्य वार्ड में शिफ्ट कर दिया गया है, जबकि पांच बच्चों को अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है। इधर महेंद्रगढ़, कनीना और रेवाड़ी बार एसोसिएशन ने हादसे में मृत बच्चों को श्रद्धांजलि देते हुए शुक्रवार को अदालत में कोई काम नहीं किया। इस दौरान चार सौ से अधिक मामलों पर सुनवाई के लिए अगली तारीख तय कर दी गई है। कनीना बार एसोसिएशन ने कहा कि कोई भी वकील आरोपी पक्ष की पैरवी नहीं करेगा। डीएसपी कनीना महेंद्र सिंह ने बताया कि आरोपी बस चालक धर्मेंद्र निवासी सेड़ंग, स्कूल प्रिंसिपल दीप्ति निवासी कनीना और कनीना निवासी स्कूल के सचिव होशियार सिंह को गिरफ्तार कर न्यायालय में पेश कर दिया गया है। यहां से उनका रिमांड लिया गया है। अभी तक की जांच में स्कूल प्रबंधन की ओर से काफी खामियां पाई गई हैं। अन्य आरोपियों की संलिप्तता भी मिली है, जिनकी तलाश जारी है। हरियाणा के सीएम Nayab Saini ने महेंद्रगढ़ के कनीना के गांव उनानी में स्कूल बस की दुर्घटना के बाद कड़ा संज्ञान लिया है। उन्होंने दुर्घटना के लिए जिम्मेदार अधिकारियों व स्कूल संचालकों के खिलाफ सख्त कार्रवाई के आदेश दिए हैं। साथ ही उन्होंने कहा है कि यदि सरकारी अवकाश के दिन यदि कोई निजी स्कूल खुला पाया गया तो संबंधित स्कूल की मान्यता रद्द होगी। उन्होंने राज्य के सभी उपायुक्तों व पुलिस अधीक्षक को निर्देश देते हुए कहा है कि भविष्य में इस तरह का कोई हादसा न हो, इसके लिए डीसी व पुलिस अधीक्षक ही जिम्मेदार होंगे। जो बच्चे घायल हुए हैं उनका इलाज का खर्चा सरकार वहन करेगी और जिनकी मृत्यु हुई है उनके परिजनों को उचित मुआवजा दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि संकट की इस घड़ी में सरकार पीड़ितों के साथ खड़ी हुई है। उन्होंने कहा कि सरकार विश्वास दिलाती है कि इस लापरवाही के लिए जिम्मेदार लोगों को किसी भी सूरत में बख्शा नहीं जाएगा। हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड भिवानी से जुड़ी एक बड़ी अपडेट सामने आ रही है। बोर्ड अध्यक्ष डॉक्टर वीपी यादव ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में जानकारी दी है कि सेकेंडरी व सीनियर सेकेंडरी शैक्षिक परीक्षा फरवरी ओब्लिक मार्च 2024 में परीक्षा की पवित्रता भंग होने के कारण जिला नूंह के तीन परीक्षा केंद्रों की रद्द हुई विषयों की पुनः परीक्षाओं का संचालन 16 अप्रैल 2024 को जिला मुख्यालय नूंह पर करवाया जा रहा है। इस संदर्भ में संबंधित विद्यालय मुखियाओं को ईमेल व दूरभाष के माध्यम से भी सूचित कर दिया गया है। परीक्षाओं का समय दोपहर साढ़े बारह बजे से शाम साढ़े तीन बजे तक का रहेगा। परीक्षार्थियों को परीक्षा से 30 मिनट पहले अर्थात 12 बजे परीक्षा सेंटर पर पहुंचना होगा। जिन परीक्षार्थियों की परीक्षा रद्द हुई है, ऐसे परीक्षार्थी शिक्षा बोर्ड द्वारा पूर्व में जारी किए गए रोल नंबर के अनुसार ही निर्धारित तिथि व समय पर परीक्षा केंद्र पर पहुंचना सुनिश्चित करें। हरियाणा के फतेहाबाद में जननायक जनता पार्टी के प्रदेश महासचिव दिग्विजय सिंह चौटाला ने कहा है कि हमें इनेलो से निकालने वाले हमारे दादा ओम प्रकाश चौटाला हैं, हमें वापस बुलाने का फैसला भी उन्हीं को ही करना है। दिग्विजय चौटाला शुक्रवार को फतेहाबाद में पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। उन्होंने कहा कि मेरा विरोध करने वाले एक्सपोज हो चुके हैं। अभय चौटाला की कोठी पर बुलाकर उन्हें इसके निर्देश दिए गए थे। गाँव वालों ने उनका साथ नहीं दिया, अन्यथा वे मेरे पर हमला कर देते। हमारा विरोध किसान जत्थेबंदियों के निर्देश पर नहीं हो रहा है। मैंने इस विषय में राकेश टिकैत व अन्य किसान नेताओं से बात की है। उन्होंने कहा है कि उनकी तरफ से ऐसा कोई भी निर्देश नहीं है, जो कर रहे हैं वह खुद के स्तर पर कर रहे हैं। दिग्विजय चौटाला ने कहा कि पूर्व सीएम मनोहर लाल खट्टर की छवि की वजह से ही दुष्यंत को नाराजगी झेलनी पड़ रही है। लोग दुष्यंत से नाराज नहीं है। दिग्विजय चौटाला ने कहा कि जजपा लोकसभा चुनाव पूरी मजबूती के साथ लड़ेगी। अगले एक से दो दिन में जजपा अपने प्रत्याशी घोषित कर देगी।
हरियाणा के महेंद्रगढ़ स्कूल बस हादसे को लेकर सरकार अलर्ट हो गई है। मुख्य सचिव टीवीएसएन प्रसाद ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सभी जिलों के डीसी और एसपी को सख्त हिदायत दी है। बैठक में परिवहन विभाग, शिक्षा विभाग के अधिकारी भी मौजूद रहे। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए आदेश देते हुए चीफ सेक्रेटरी ने कहा कि प्रदेश के सभी जिलों में एक एक बस को चेक किया जाए। जो भी सुरक्षा वाहन पॉलिसी नियम पूरे नहीं करता उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। उन्होंने आदेश देते हुए कहा कि डिप्टी कमिश्नर और पुलिस अधीक्षक इस मामले को पर्सनली देखें और मैं इसकी खुद मॉनिटरिंग करूंगा। उन्होंने कहा कि इस मामले में डीसी एसपी एक्शन लें ताकि हम अपने बच्चों की सुरक्षा सुनिश्चित कर सकें। वहीं दूसरी तरफ ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर असीम गोयल ने परिवहन विभाग की मीटिंग में अधिकारियों को सख्त निर्देश दिए। वहीं चीफ सेक्रेटरी ने कहा कि हमारे लिए सबसे बड़े शर्म की बात है कि हम बच्चों की सुरक्षा करने में नाकामयाब हुए हैं। इन बच्चों का बलिदान जाया नहीं जाना चाहिए। स्कूल वालों के बीच प्रशासन की दहशत दिखाई देनी चाहिए। गलत करने वालों को जूते लगाओ, भले कितना ही बड़ा कनेक्शन वाला ही क्यों ना हो। अगर काम नहीं हुआ तो इनको भी नोटिस दूंगा। साथ ही आईपीसी में केस भी दर्ज कराऊंगा। बच्चों की जान के प्रति हमारा यही प्रायश्चित है कि हम अब best quality bus, best facility के साथ उपलब्ध करवाएं। उन्होंने कहा कि कितना भी बड़ा दबंग हो उसके खिलाफ कार्रवाई की जानी चाहिए। चीफ सेक्रेटरी बोले, इतना सख्त इलाज करना है कि ये लोग यानी स्कूल संचालक याद रखें, सख्त से सख्त कार्रवाई हो, बिग चेंज आना चाहिए। इस घटना से पूरा समाज दुखी है। किसी भी सूरत में बच्चों का बलिदान बेकार नहीं जाना चाहिए। इस मामले में डीसी एसपी एक्शन लें ताकि हम अपने बच्चों की सुरक्षा सुनिश्चित कर सकें। असीम गोयल ने बताया कि पूरे हरियाणा की स्कूल बसों का विवरण मांगा गया है, कितनी बसें फिट है या फिर अनफिट है। वंदे भारत ट्रेन में सफर करने का सपना हर यात्री का होता है, मगर किराया ज्यादा होने की वजह से लोग सफर नहीं कर पाते हैं। राहत की बात यह है कि अब यात्रियों को वंदे भारत में सफर करने का सपना भी पूरा होने वाला है। दरअसल भारतीय रेलवे वंदे भारत में स्लीपर कोच की सुविधा देने जा रही है। इसके लिए Vande Bharat sleeper train launch कर दी गई है और जल्द यह पटरियों पर दौड़ने लगेगी। वंदे भारत स्लीपर ट्रेन की राजधानी एक्सप्रेस ट्रेनों में मिलने वाली सुविधाओं के साथ डिजाइन किया जा रहा है। इन ट्रेनों की स्पीड एक सौ साठ किलोमीटर प्रति घंटा होने पर भी झटके नहीं लगेंगे। आने वाले दिनों में सात वंदे भारत स्लीपर ट्रेनें अलग अलग रूटों पर चलती हुई दिखाई देंगी। वंदे भारत स्लीपर ट्रेन कई सुविधाओं से लैस है और देश में रेल यात्रा में क्रांति ला सकती है। पहली वंदे भारत स्लीपर ट्रेन दिल्ली हावड़ा और दिल्ली मुंबई रूट के बीच चलने की तैयारी चल रही है। यह रूट सबसे व्यस्त है। ईरान इजराइल में बढ़ते तनाव के बीच भारत समेत पांच देशों ने ट्रैवल एडवाइजरी जारी की है। इसमें नागरिकों को ईरान और इजराइल न जाने की सलाह दी गई है। एडवाइजरी जारी करने वाले देशों में अमेरिका, ब्रिटेन, रूस और फ्रांस शामिल हैं। भारत ने शुक्रवार शाम को ट्रैवल एडवाइजरी में कहा है कि सभी भारतीय नागरिक अगली सूचना तक ईरान और इजराइल की यात्रा न करें। विदेश मंत्रालय ने कहा, ईरान या इजराइल में रहने वाले भारतीय वहां के दूतावासों से फौरन संपर्क करें और अपना रजिस्ट्रेशन करवाएं। सभी अपनी सुरक्षा का ख्याल रखें और कम से कम बाहर निकले। दरअसल एक अप्रैल को इजराइल ने सीरिया में ईरानी एम्बेसी के पास एक एयर स्ट्राइक की थी। इसमें ईरान के दो टॉप आर्मी कमांडर समेत तेरह लोग मारे गए थे। इसके बाद ईरान ने इजराइल को बदला लेने की धमकी दी है। भारत ने यह ट्रैवल एडवाइजरी उस वक्त दी है जब अमेरिकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल यानी डब्ल्यूएसजे ने दावा किया है कि ईरान अगले दो दिन में इजराइल पर हमला कर सकता है। ईरान इजराइल में जारी तनाव के बीच अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने सऊदी अरब, चीन, तुर्की और कई यूरोपीय देशों के विदेश मंत्रियों से फोन पर बात की।
ब्लिंकन ने सभी देशों से ईरान को हमला न करने के लिए मनाने को कहा है। गुजरात पुलिस भर्ती बोर्ड की ओर से कांस्टेबल और सब इंस्पेक्टर यानी एसआई सहित 12,000 से ज्यादा पदों पर भर्ती निकाली है। इस भर्ती के लिए एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। उम्मीदवार ऑफिशियल वेबसाइट ojas.gujarat.gov.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो कांस्टेबल के लिए किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से बारहवीं या इसके समकक्ष परीक्षा पास होनी चाहिए। वहीं सब इंस्पेक्टर के लिए ग्रेजुएशन पास होनी चाहिए। कांस्टेबल के लिए न्यूनतम आयु अठारह वर्ष और सब इंस्पेक्टर के लिए न्यूनतम आयु बीस वर्ष तय की गई है, तो वहीं अधिकतम आयु तैंतीस वर्ष तय की गई है। मार्च में खुदरा महंगाई दर 10 महीने में सबसे कम रही है। खाने पीने की चीजें सस्ती होने से खुदरा महंगाई दर में एक गिरावट देखी गई है। नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस यानी एनएसओ की ओर से शुक्रवार को जारी आंकड़ों के मुताबिक बात करें तो देश की खुदरा महंगाई दर मार्च में घटकर चार दशमलव आठ पाँच परसेंट रही है। इससे पहले जून में यह दर चार दशमलव आठ एक परसेंट थी। महंगाई का सीधा संबंध परचेजिंग पावर से है। उदाहरण के लिए यदि महंगाई दर छह परसेंट है तो अर्जित किए गए सौ रुपए का मूल्य सिर्फ चौरानवे रुपए होगा। इसलिए महंगाई दर को देखते हुए निवेश करना चाहिए, नहीं तो आपके पैसे की वैल्यू कम हो जाएगी। भारतीय शेयर बाजार में हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन गिरावट देखने को मिली है। सेंसेक्स सात सौ तिरानवे अंक की बड़ी गिरावट के साथ चौहत्तर हजार दो सौ चौवालीस के स्तर पर क्लोज हुआ, तो वहीं निफ्टी में भी दो सौ चौंतीस अंकों की बड़ी गिरावट देखने को मिली और सेंसेक्स के तीस शेयरों में से छब्बीस में गिरावट और सिर्फ चार में तेजी देखने को मिली है। वहीं एक डॉलर का रेट तिरासी रुपए इकसठ पैसे के स्तर पर पहुंच गया है। वहीं दस ग्राम सोना तेरह सौ इक्यावन रुपए महंगा होकर तिहत्तर हजार एक सौ चौहत्तर रुपए का हो गया है। वहीं एक किलो चांदी का भाव चौदह सौ छिहत्तर रुपए बढ़कर तिरासी हजार आठ सौ उन्नीस रुपए हो गया है। एक्सपर्ट के अनुसार माने तो आने वाले दिनों में इनके दामों में और तेजी देखने को मिल सकती है। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए आपका अपना हरियाणा का सबसे बेहतरीन news channel CWB Hindi news. नमस्कार। इसी आशा के साथ आपका दिन शुभ रहे।